सबसे पहला प्रश्न है, नचिकेता कौन था? नचिकेता जो था, महर्षि वाजश्रवा का इकलौता पुत्र था, पितृभक्त बालक था। दूसरा क्वेश्चन है कि नचिकेता क्यों दुखी हुआ और उसने अपने पिता से क्या कहा? नचिकेता इसलिए दुखी हुआ था क्योंकि नचिकेता के पिता महर्षि वाजश्रवा जब यज्ञ चालू कर रहे थे तो उस समय वचन दिए थे दूध देने वाली गाय और धन संपत्ति को दान में दूंगा, लेकिन यज्ञ खत्म होने के बाद इसका जस्ट उल्टा किए थे, इसीलिए नचिकेता जो है से दुखी हुआ और अपने पिताश्री से कहा कि बताइए मैं आपका सबसे अनमोल वस्तु हूं, मुझे आप किसको दान में देंगे। तीसरा यहाँ पे क्वेश्चन है कि नचिकेता यमपुरी किस लिए गया था? तो नचिकेता यमपुरी इसलिए गया था क्योंकि ये पिता की आज्ञा था, यानी पिता की आज्ञा था कि मैं तुम्हें यमराज को दान दूंगा, इसीलिए पिता की आज्ञा को पालन करने के लिए नचिकेता यमपुरी गया था। हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के बीच क्लास सेवेंथ का हिंदी का लेसन टू, जो कहानी का नाम है नचिकेता, उसको लेकर के आया हूं। देखिए, नचिकेता कहानी का प्रमुख पात्रों का नाम हमने यहाँ पे लिख दिया है, सब महर्षि वाजश्रवा, और दूसरा पात्र जो है से नचिकेता है, और तीसरा में जो है से यमराज है, और चौथा में जो है से यमदूत है और ब्राह्मण है। मैंने यहाँ पे प्रमुख पात्रों को लिख दिया है। जैसा कि आप जान रहे हैं, कहानी का नाम है नचिकेता। नचिकेता जो है से एक बालक होता है जो महर्षि वाजश्रवा का इकलौता पुत्र होता है। महर्षि वाजश्रवा का इकलौता पुत्र है जिसका नाम है नचिकेता। नचिकेता जो है से पितृभक्त बालक है, यानी हमेशा पिता की आज्ञाओं को पालन करने के लिए तत्पर रहता है। और महर्षि वाजश्रवा भी जो है से एक ऐसे ज्ञान जो है से राजा हैं जो सबसे वचन के प्रति जो है से वचनबद्ध होते हैं। तो एक समय की बात है कि महर्षि वाजश्रवा जो है से एक यज्ञ कराते हैं। उस यज्ञ में अनेक प्रकार के राजाओं, अनेक प्रकार के जो है से साधु संत महात्माओं को जो है से निमंत्रण दे करके बुलाते हैं। और यज्ञ को चालू होने से पहले, यज्ञ को आरंभ होने से पहले ही वो वचन देते हैं कि जैसे ही यज्ञ समाप्त होगा तो मैं सभी जो है से गौ धन को दान दूंगा, सोना चांदी धन संपत्ति जो है से मैं दान में दूंगा। सही क्या होता है कि यज्ञ में सभी साधु संत महात्मा जो है से आते हैं, राजा लोग आते हैं विभिन्न देशों से, विभिन्न राज्यों से। आने के बाद जो है से यज्ञ चालू होता है। यज्ञ चालू होने के बाद जैसे ही यज्ञ संपन्न होता है तो यज्ञ संपन्न होने के बाद महर्षि वाजश्रवा जो है वो क्या होता है कि अपने गौशाला में जाते हैं। और गौशाला में जाने के बाद क्या होता है कि बूढ़ी और दूध ना देने वाली गायों को निकाल करके ब्राह्मण को दान देते हैं। ब्राह्मण को दूध ना देने वाली और बूढ़ी गाय को दान देते हैं तो इससे रहा नहीं जाता और नचिकेता देख करके मन ही मन सोचता है कि ये पिता श्री जो है से किस मोह माया के चक्कर में पड़ गए हैं। ये तो यज्ञ चालू होने से पहले बताए थे, वचन दिए थे कि मैं यज्ञ खत्म होने के बाद दूध देने वाली गाय और सारे धन संपत्तियों को मैं ब्राह्मण को दान दूंगा। इस परिस्थिति को देखने के बाद नचिकेता को नहीं रहा गया तो जो है से जा करके पिताश्री से बोलता है, पिताश्री से बोलता है कि पिताश्री ये आप क्या कर रहे हैं, ये जो है से आप जो है दान, जिस गाय को आप दान दे रहे हैं ये जो है से बुढ़ी है, दूध ना देने वाली गाय है, ये गाय को लेकर के ब्राह्मण परिवार में जो है से क्या करेंगे, ब्राह्मण श्री क्या करेंगे।
इतना बात जो है से कहते हैं, बोलते हैं कि आप जो है से अच्छे गाय को क्यों नहीं देते हैं, दूध देने वाली गाय और धन संपत्ति को दान में क्यों नहीं देते हैं? तो महर्षि वाजश्रवा जो है सुन बोलते हैं कि तुम्हें नहीं मालूम है कि किसे दान देना चाहिए और किसे नहीं देना चाहिए। इसी वाजश्रवा मन ही मन सोचते हैं, जिस पुत्र के लिए मैं इस गाय को बचा कर रख रहा हूँ, धन संपत्ति को बचा कर रख रहा हूँ, वही मेरे खिलाफ जो है आकर के आवाज उठा रहा है। फिर भी महर्षि वाजश्रवा जो है नचिकेता को मना करने पे, नचिकेता को बताने के बावजूद भी जब बूढ़ी और दूध ना देने वाली गाय को ही दान दे रहे हैं, तब जो है नचिकेता को नहीं रहा गया। हर पिताश्री, ये जो है आप छोटी छोटी वस्तुओं को दान देने में इतना संकोच कर रहे हैं, तो मैं जो हूँ उसे आपका सबसे प्रिय अमूल्य वस्तु हूँ, मुझे आप किसको दान में देंगे? महर्षि वाजश्रवा जो है वो शांत रहते हैं, कुछ समय तक शांत रहते हैं, लेकिन जब क्या होता है कि नचिकेता हठ करने लगता है, जिद करने लगता है, तो महर्षि वाजश्रवा को भी गुस्सा आता है और गुस्सा में जो है सो बोल देते हैं कि जाओ मैं तुम्हें यमराज को दान में दूंगा। इतनी बातें नचिकेता सुनता है तो नचिकेता जो है सो वो पितृभक्त बालक होता है, वो भी जो है सो आज्ञाकारी बालक होता है, वो भी जो है से अपने वचन के जो है से प्रति संकल्पित होता है। वो भी जो है से क्या सोचता है कि चलो पिताश्री ने हमें यमराज को दान दिया है तो मुझे यमराज के पास जाना चाहिए। सभी परिजनों से मिल करके, सभी हित परिवार से मिल करके नचिकेता जो है से यमलोक जाने की तैयारी करता है। तभी महर्षि वाजश्रवा जो है से याद करते हैं कि अरे मैंने ये क्या कर दिया, मैंने तो बहुत ही अनर्थ कर दिया, मैं अपने इकलौता वारिस को यमपुरी जाने के लिए कह दिया, ये तो मौत के मुंह में जाने के बराबर है। कोई भी जीता जागता इंसान जो है से यमराज के पास नहीं जा सकता है, क्योंकि यमराज जो है सभी जीवों की आत्मा को जो है समय पूर्ण पर ही जो है से पृथ्वी लोक से स्वर्ग लोक में ले जाते हैं। लेकिन लाख मना करने के बावजूद भी नचिकेता नहीं माना और यमपुरी जाने के लिए तैयार हो गया। जैसे ही क्या हुआ कि तीन पहर चलने के बाद यमपुरी पहुंचा तो यमपुरी के मुख्य द्वार पर उनका रुकना पड़ा। जैसे ही क्या होता है कि यमलोक के मुख्य द्वार पे वहां पे द्वारपाल लोग रोकते हैं, रोकने के बाद बोलते हैं कि बालक कहाँ जा रहा है? तो नचिकेता जो है से यमदूत लोग से बोलते हैं कि मुझे यमराज के पास जाना है, मेरे पिताश्री ने एक यज्ञ किया था, उसमें मुझे यमराज को दान दिया, इसलिए मैं यमराज से मिलना चाहता हूँ। ऐसी बातों को सुन करके यमदूत भी जो है चकित हो जाते हैं। चकित होने के बाद बोलते हैं कि यम अभी यमराज जो है से नहीं है, अभी महाराज जो है से नहीं है, तीन दिन चार दिन के बाद जो है से जब आएंगे तब आ जाना। तो ये नचिकेता बोलता है कोई बात नहीं, मैं जो है से तीन दिन के लिए यहीं विश्राम करता हूँ। तीन दिन विश्राम करने के बाद जैसे ही यमराज जो है से अपने महल में आते हैं, आने के बाद जो है से यमदूत जा करके उनको सूचना देते हैं कि महाराज एक पृथ्वी लोक से बालक आया है जो अपने आप को नचिकेता नाम बताता है, वो जो है आपसे मिलना चाहता है। यमराज भी सुन करके सोचते हैं कि कैसा बालक है, मनुष्य में इतनी साहस कैसे हो गया कि वो जो है से पृथ्वी लोक से मेरे पास आ गया। मैं पृथ्वी लोक पर जाता हूँ मनुष्य की आत्मा को लाने के लिए तो सभी लोग जैसे मुझसे डर करके छिप जाते हैं, कहते हैं कि मुझे अभी पृथ्वी पर ही रहने दो। लेकिन कैसा बालक है ये सोच करके मन ही मन वो भी चाहते हैं कि न क्यों ना मतलब जल्द से जल्द उसे बुलाया जाए।
तो अपने यमदूत को बोलते हैं कि जाओ उसे आदर पूर्वक जो है यहाँ लेकर आओ। यमदूत जो है से जाकर के नचिकेता को बोलते हैं, चलिए महाराज आपको बुला रहे हैं। जाने के बाद यानी सिर झुका करके वो जो है नचिकेता प्रणाम करता, बोलता प्रणाम भगवान। यमराज बोलते हैं कि बताओ वत्स तुम कौन हो? नचिकेता बोलता हूँ कि मैं नचिकेता हूँ, महर्षि वाजश्रवा का इकलौता पुत्र हूँ। यमराज बोलते हैं कि बताओ तुम जो है से यहाँ क्यों आए हो? नचिकेता जो है ऐसे अपनी पूरी बातों को जो है से वर्णन करता बताता है कि मेरे पिता श्री ने एक यज्ञ किया था, यज्ञ में जो है से आपको दान दिया है, इसलिए मैं जो है से आपके पास चला आया, तो मैं तुम पे प्रसन्न हूँ, तुम जो है से तीन वरदान मांगो, मैं तुम्हें तीन वरदान देता हूँ। तीन वरदान देने के लिए जो है से नचिकेता को बोलते हैं यमराज। नचिकेता बोलता है कि अगर आप सही में भगवान मेरे पे प्रसन्न हैं तो मुझे तीन वरदान अगर देना ही चाहते हैं तो पहला वरदान ये दीजिए, मेरे ऊपर पिताजी का क्रोध शांत हो और पहले जैसा ही मेरे पिताजी जो है से मुझे लाल प्यार दें, ये पहला वर है। यानी यमराज बोले चलो ठीक है डन, ये आपका वरदान मिल गया। मुझे दूसरा वरदान यह दीजिए कि मेरे पिता श्री जो है स्वर्ग की प्राप्ति के लिए यज्ञ करवाए हैं, वो जो है स्वर्ग की प्राप्ति उनको प्राप्त हो। बोलते हैं चलो ये भी डन, तुम्हारा दूसरा वरदान भी सफल हुआ। तीसरा वरदान मांगता है कि हे हे भगवान, मुझे अगर तीसरा वरदान आप देना चाहते हैं तो तीसरा वरदान ये दें कि मुझे जीवन की रहस्य बताएं, यानी सभी जीवन की जो है से रहस्य को बताएं। तो जीवन की रहस्य को बताने के लिए बोले तो यमराज जो है चौंक गए, बोले कि बच्चे ये जो है जीवन का रहस्य जानना इतना भी आसान नहीं है, जीवन का रहस्य तो मुझे भी पता नहीं है, मैं तुझे जीवन का रहस्य नहीं दे सकता, लेकिन तुम जो है से ज्ञान हासिल करो, ज्ञान प्राप्त करो, ज्ञान जब प्राप्त कर लेगा तो तुम्हें जीवन का रहस्य के बारे में भी पता चल जाएगा। तो ये कहानी जो है यहाँ पे खत्म होता है। मैं आपको इसके बाद बताऊंगा कि इस कहानी में कौन कौन से जो है से प्रश्न, इस कहानी के माध्यम से कौन कौन से प्रश्न पूछे जाएंगे। देखिए यहाँ आपको नचिकेता कहानी से पांच प्रमुख प्रश्न पूछे जाएंगे, उसका जो है से किस तरह से उत्तर देना है यहाँ पे जानते हैं। सबसे पहला प्रश्न है नचिकेता कौन था? तो जैसा कि मैंने आपको कहानी में ही बताया कि नचिकेता जो था महर्षि वाजश्रवा का इकलौता पुत्र था, ये जो था से पितृभक्त बालक था। यानी पितृभक्त बालक के मतलब है कि पिता की आज्ञा को पालन करने के लिए हमेशा तत्पर रहता था। दूसरा क्वेश्चन है कि नचिकेता क्यों दुखी हुआ और उसने अपने पिता से क्या कहा? तो जैसा कि हमने कहानी में ही बताया कि नचिकेता इसलिए दुखी हुआ था क्योंकि नचिकेता के पिता महर्षि वाजश्रवा जब यज्ञ चालू कर रहे थे तो उस समय वचन दिए थे कि यज्ञ खत्म होने के बाद सभी ब्राह्मण को दूध देने वाली गाय और धन संपत्ति को दान में दूंगा, लेकिन यज्ञ खत्म होने के बाद इसका जस्ट उल्टा किए थे, इसीलिए नचिकेता जो है से दुखी हुआ और अपने पिता श्री से कहा कि बताइए मैं आपका सबसे अनमोल वस्तु हूँ, मुझे आप किसको दान में देंगे। तीसरा यहाँ पे क्वेश्चन है कि नचिकेता यमपुरी किस लिए गया था? नचिकेता यमपुरी इसलिए गया था क्योंकि ये पिता की आज्ञा था, यानी पिता की आज्ञा था कि मैं तुम्हें यमराज को दान दूंगा, इसीलिए पिता की आज्ञा को पालन करने के लिए नचिकेता यमपुरी गया था। चौथा में क्वेश्चन में है नचिकेता को यमपुरी के मुख्य द्वार पर क्यों रुकना पड़ा था? नचिकेता को यमपुरी के मुख्य द्वार पर इसलिए रुकना पड़ा था क्योंकि जिसके पास नचिकेता गया था वो जो है से राजमहल में नहीं थे, यानी यमराज जो है सो वहां पे नहीं थे, इसीलिए नचिकेता को यमपुरी के मुख्य द्वार पर रुकना पड़ा।
यहाँ पे पांचवा और सबसे लास्ट प्रश्न है कि नचिकेता ने यमराज से क्या क्या वर मांगा। तो जैसा कि हमने कहानी में ही बताया था कि यमराज ने नचिकेता को खुश होकर के तीन बार मांगने के लिए ऑर्डर दिए थे, लेकिन तीन बार में नचिकेता ने सबसे पहला बार मांगा था कि मेरे पिताजी का मुझ पर क्रोध शांत हो और पहले जैसा ही मुझे लाल प्यार दें। दूसरा बार मांगा था कि मेरे पिताश्री यज्ञ जो किए थे वो स्वर्ग की प्राप्ति के लिए किए थे, वो यज्ञ का सुफल जैसे मेरे पिताश्री को प्राप्त हो। और तीसरा बार मांगा था कि हे भगवान, अगर आप मुझ पर खुश हैं तो मुझे जीवन का रहस्य सिखाएं। ये तीन बार जो है से मांगा था। तो चलिए मैं आज के इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी दी नचिकेता के बारे में, नचिकेता कहानी के बारे में बताया और नचिकेता कहानी से संबंधित जो भी प्रमुख प्रश्न है उसके बारे में आपको बताया। चलिए इस वीडियो को मैं यहीं पे खत्म करता हूं। धन्यवाद।